Hello guys, welcome back to my YouTube channel और आज में बात करने वाला हूं WhatsApp की जो new privacy policy आई है उसके बारे में So let's start the video आपने देखा होगा कि आपके जो WhatsApp है उसमें WhatsApp का status आ रहा होगा अगर आपने अपना WhatsApp जो है अपडेट किया होगा या नहीं भी किया होगा तब आपको status आ रहा होगा जो उसमें बहुत सारे चेंज कर दी थे जो आपका जो डेटा था वह ब्रीच हो रहा था और उसको फेस्बुक के साथ और इंस्टागरम का share करने वाला था लेकिन जब उसमें देखा कि बहुत सारे जो यूजर्स हैं जो WhatsApp को जो है छोड़के जो है अपना signal app पे और आपका telegram app पे switch हो रहे हैं तो उसको जो है बहुत ज्यादा वर्साप को बहुत ज्यादा नुक्सान हो रहा था क्यों को बहुत सारे यूजर्स थे वह वर्साप को जैसे छोड़ रहे थे डिलीट कर रहे थे उसको जो इसको जो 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 चार जो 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 स्टेटिंटे पर दा रहा हूं जो उनका पहला जो स्टेटिस है वर्साप पे रहुए पहला जो स्टेटस है वह है we are committed to your privacy इसका मतलब है कि जो वर्सप है जो जितने भी यूजर्स है वर्ल्ड वाइड उनकी जो प्रिविस्टी है उसके लिए उसके प्रिविस्टी है उसकी जो प्रिविस्टी है उसको ब्रीज नहीं करेगा और नहीं नेक्स इन फ्यूचर कर सकत है सो यह पहला जो उनका स्टेटस था जो जो पहले जो जो उनकी जो प्रिविस्टी पॉल्सी थी वह इसके अगेंस थी अब इन्होंने जो है उसको किया है अब सेकिंड की बात करते हैं उसमें लिखा है वर्सप कांट रीड और लिसन टू यूर पर्सनल कंवर्सेशन एज जो इसका मतलब है कि जो आप कुछ भी उसमें चैटिन करते हो मैसेज करते हो डेटा सेंड करते हो तरह लिए पाएगे के जुह है वह साट privately यूर्ण कर यह बेस्यों जो नहीं है नहीं कर पाएगा लेकिन ना वह उपहले घसको ऐख लेकिन पे रीड लागे FM और जो है इसको secure कर रहे हैं आप बात करते हैं तीसरे status की जो इसमें लिखा है WhatsApp can't see your shared location आप देख सकते हो इसमें उन्होंने कहा है कि जो अपनी location shared करते थे अपने friends के साथ वह उसको WhatsApp जो है भी नहीं देखेगा और नहीं देख सकता है उन्होंने अपनी privacy policy उसको change कर दिया पहले उन्होंने कहा था कि जो भी shared location है आप कहीं भी हो कुछ भी कर रहे हो जो भी है वह उसको WhatsApp जो है location को उसके उपर चेक रखेगा लेकिन आप उसको हटा दिया बात करते हैं फोर्थ वन की जो फोर्थ वन जो इसकी जो है policy है उसका है WhatsApp doesn't share your contact with Facebook तो आप देख सकते हो कि जो WhatsApp है वह आपका जो है context information है जो उसको Facebook के हाथ share नहीं करने वाला है क्योंकि जो पहले उन्हों अपनी policy में कहा था कि हम जो है कुछ भी data है आपके context information है वह सारी जो है Facebook के हाथ हो जाएंगे और उनको बहुत ज्यादा नुशान होगा इसलिए WhatsApp नहीं है जो privacy policy है इनको बापस ले लिया है और उनको user friendly बना दिया है आप देख सकते हो आपको अपना WhatsApp डिलेट करने की जुरूरत नहीं है आपका अकाउंट डिलेट नहीं होने वाला है आप इस अकाउंट को जो है यूज कर सकते हो अपना WhatsApp यूज कर सकते हो आप अपनी chatting कर सकते हो वीडियो कॉल कर सकते हो जो भी आप पहले करते थे आप वह वैसे ही आप इस पर कर सकते हो क्योंकि आपका वर्साइब पहले के तरह फुलीश्यक्योर है उसमें आप वर्साइब कुछ नहीं करने वाला है आपको यह इंफोमिशन अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें एक यह जो करेंद दूब करें करें लुट करेंद लुट करें लुट करें लुट करेंद अवर्साइब करेंद आपका जापका वाला है